देश में Lok Sabha चुनावों का माहौल है। हम हैं Himachal Pradesh में। हमारे साथ हैं Mukesh Agnihotri, जो कि Congress के रणनीतिकार हैं और प्रदेश में विधानसभा में विपक्ष के नेता हैं। मुकेश जी, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
Lok Sabha के चुनाव चल रहे हैं, चारों सीटें जो राज्य की हैं इस वक्त 2014 के चुनावों में बीजेपी के पास थी। इस बार आपको क्या लगता है?
इस इस दफ़ा चुनाव जिस ढंग से आगे बढ़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और इसलिए भारतीय जनता पार्टी के लोग जो हैं हताशा में बौखलाहट भरे बयान दे रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हिमा Himachal Pradesh में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जो हैं सतपाल सत्ती, उन पे चुनाव आयोग ने रोक लगाई है। अब भारतीय जनता पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष सोलन में जाके एक रैली में जिस ढंग से उन्होंने गाली गलोच किया है, वो सभ्य समाज में किसी को भी मंजूर नहीं है। और मैं नहीं समझता कि मैं आपके चैनल पे उस बात को रिपीट भी कर पाऊँ।
ये तो प्रदेश की बात है, वैसे बाकी प्रदेशों में भी इस तरह की कार्रवाइयाँ हुई हैं कुछ नेताओं पर, लेकिन अगर मैं आगे बढ़ूं कि बड़े मुद्दे जिन पर जनता जो है वो आंकेगी कि आखिर Lok Sabha में यहाँ सर Himachal में चार सीटों से किन्हें भेजा जाना है, वो मुद्दे आपको क्या लगते हैं?
ये देखिए, जहाँ तक मुद्दों का सवाल है, सबसे अहम मसले जो भारतीय जनता पार्टी को जिनको करना था वो तो ये थे कि राम मंदिर बनाएंगे, राम मंदिर बना नहीं। फिर कहा था गंगा साफ़ करेंगे, गंगा साफ़ हुई नहीं। और फिर ये कहा था अच्छे दिन लाएंगे, वैसा दिन कोई आया नहीं। और उसके बाद जो है पंद्रह पंद्रह लाख की बात कही थी, वैसे क्या किसी के खाते में वो पैसा नहीं आया। कहीं कहीं कहा था स्मार्ट सिटीज़ बनाएंगे, वो स्मार्ट सिटी कहीं बनी नहीं है, बुलेट ट्रेन चली नहीं है, धारा 370 समाप्त नहीं हुई है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी को इस बार जो है अपना चुनावी घोषणा पत्र लाने की बजाय इस बार माफ़ी पत्र लाना चाहिए था, ताकि वो कहते कि भाई हमें माफ़ कर दो, हमने आपको पिछली दफ़ा ये तीन सौ छियालीस वायदे किए थे, हम इनमें से किसी को भी पूरा नहीं कर सके। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने फिर से वही बातें दोहरा दी हैं कि हम राम मंदिर बनाएंगे। असली मुद्दों से तो भारतीय जनता पार्टी मुंह मोड़ रही है कि जिन मुद्दों को एड्रेस करना था उनकी कहीं पे भी बात नहीं हो रही है और चुनाव का मुंह जो है दूसरी तरफ को मोड़ा जा रहा है।
जहाँ तक सर्वेज की बात है, ये अभी भी माना जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जो हैं उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू Congress के नेताओं के मुकाबले। तो ऐसे में Congress का सबसे बड़ा प्लैंक जो है, जो आपका घोषणा पत्र आया है, उसमें सबसे बड़ा प्लैंक था न्याय, न्याय की योजना, जिसमें ये कहा गया था कि किस तरह से जो गरीब तबके हैं उनको किस तरह से पैसा पहुंचाया जाएगा या किस तरह से उनकी Security, सोशल Security का ख्याल रखा जाएगा। लेकिन ये बहस उसके बाद से अब तक छिड़ी हुई है कि क्या वो योजना जो है इम्प्लीमेंटेबल है। लोगों में आप कैसे, Himachal के लोगों में अगर बात करें तो आप कैसे ये विश्वास जताएंगे कि न्याय जैसी योजना जो है वो इम्प्लीमेंट की जा सकती है?
चौंकाने वाले नतीजे आएंगे और आने वाले समय में राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे। और जहां तक आपने न्याय की बात की, जब भारतीय जनता पार्टी पंद्रह करोड़ पंद्रह लाख की बात करती है, कोई उनको क्वेश्चन नहीं करते हैं। किसी ने उनसे नहीं पूछा भाई राम मंदिर क्यों नहीं बना, किसी कोई उनसे नहीं पूछ रहा है कि गंगा का सात हज़ार करोड़ रुपया खर्चा हो गया, भाई गंगा साफ कहाँ से हुई है, अलग मंत्रालय तक बनाया लेकिन कोई काम नहीं हुआ है। किसी ने उनसे नहीं पूछा कि भाई ये जो बुलेट ट्रेन है क्यों नहीं क्यों नहीं चली है। लेकिन Congress से सवाल किया जा रहा है कि जबकि एक बहुत ही व्यवहारिक योजना है, न्यूनतम आय योजना, बहत्तर हज़ार रुपया देने की बात है गरीब को, और बहत्तर हज़ार रुपये का मतलब कि छः हज़ार प्रति माह देना है। पूरी कैलकुलेशंस के बाद, एक्सपर्ट्स की राय लेने के बाद, बड़े बड़े विद्वानों से बात करने के बाद ये तय हुआ कि छः हज़ार रुपया देना ये मुनासिब है और व्यवहारिक है और इसलिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी का जो है जुमला नहीं है, ये गरीब को जो है देश के गरीब तक पहुंचने की एक बहुत बढ़िया योजना है और ऐसा Congress ने पहले करके दिखाया है। मनरेगा संसार की सबसे बड़ी योजना है जिसमें जिसका फ़ायदा गांव और गरीब तक पहुंचा। और पहले भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते थे हम इसको बंद कराएंगे। प्रधानमंत्री ने भी जब पहली दफ़ा संसद में भाषण दिया तो मनरेगा का बहुत मजाक उड़ाया, लेकिन बाद में उनको मन, मनरेगा के लिए बजट मुहैया करवाना पड़ा, बढ़ाना भी पड़ा, क्योंकि उनको पता है कि लग गया कि हिंदुस्तान के लोगों की गांव में ज़रूरत है। इसी ढंग से जब ये योजना इम्प्लीमेंट होगी इसका बहुत फ़ायदा होगा, गरीब तक बात पहुंचेगी। और बीजेपी ने भी तो जाते जाते आखिर में जो है दो हज़ार रुपया डालने की कोशिश की है। ये साल पाँच साल में दो हज़ार रुपया के गरीब के खाते में डालने की कोशिश की है बिल्कुल अंत में। तो जबकि Congress पार्टी तो शुरू में ही ये कह रही है कि हम इस योजना को इम्प्लीमेंट करेंगे। और इसके बाद सेकेंडली ये कहा है कि किसान का जो है कर्जा माफ़ करने की तरफ बढ़ेंगे। किसान का कर्जा Congress सरकारों ने माफ़ किया भी है। अभी भी जितनी Congress की सरकारें हैं, चाहे पंजाब में है, चाहे मध्य प्रदेश, राजस्थान या छत्तीसगढ़ में, सब जगह किसान का कर्जा माफ़ करने के लिए कदम उठाए गए। इन्होंने किसान की आय डबल करने की बात कही थी, लेकिन कोई आय डबल करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। अब बीस सौ बाईस तक बढ़ा दिया कि किसान की आय आगे क्यों। भाई आपको जो समय मिला था पाँच साल का, आपको जो करना था इसी टेन्योर में करना था, लेकिन आपने नहीं किया। लेकिन Congress ने अब कहा है कि पहली से बारह तक बच्चों को जो है शिक्षा मुफ्त मिलेगी, या वो ये कहा है कि छः परसेंट बजट का जो है शिक्षा पे लगेगा, या स्वास्थ्य का बजट बढ़ाने की बात की है। ये बहुत बुनियादी कदम है जिसकी ज़रूरत है।
मुकेश जी, दो तीन बातें आपने कही। एक तो आपने बात कही कि बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में, पिछले घोषणा पत्र में जो वादे किए वो पूरे नहीं किए, इसकी तो हिसाब किताब जनता अब करेगी अगर जो भी उनको लगेगा। दूसरी तरफ आपने कहा कि जहाँ तक प्रधानमंत्री की विदेश यात्राएं थीं, बालाकोट में जिस तरह से विदेशों की तरफ से जो इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं उनकी तरफ से जिस तरह का सपोर्ट बीजेपी को मिला या सरकार को मिला, आप उस तरह से कह सकते हैं, उसका ये ये दर्शाता है कि वो यात्राएं जो हैं उसका फ़ायदा देश को मिला है। हम इससे आगे बढ़ें और ये बात करें कि Congress के 10 साल जो थे, जिसके बाद भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप जो थे वो Congress पे लगे थे, केंद्र की सरकार पर, ऐसा कोई आरोप जो है बीजेपी की सरकार पर नहीं लगा है। पर इसके बावजूद मैं राज्यों की, आज Himachal की बात करेंगे, Himachal राज्य में क्या हो रहा है, आप अगर देखें कि Congress की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं एक बात दिखाई देती है जो कि चुनावों को सीधा असर कर सकती है, वो है कि Congress में Himachal में एक फैक्शनलिज्म दिखाई देता है। तो इस ये जो फैक्शनलिज्म है इसको आप किस तरह से जो है वो संभालेंगे ताकि आपका प्रदर्शन जो है प्रदेश में वो बेहतर हो?
नहीं, एक तो पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर Modi जी को देश दुनिया में रेड कारपेट welcome मिला है तो इसलिए नहीं मिला है कि वो Modi जी ने कुछ किया था, ये इसलिए मिला था कि हमारी सरकारों ने, Congress की सरकारों ने पूरी देश दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजा के रखा और अब इसलिए हिंदुस्तान को कोई भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता। हाँ, दूसरी बात आपने कही है कि Himachal Pradesh के परिप्रेक्ष्य में, जहाँ तक Himachal की बात है तो आ, असंतोष भारतीय जनता पार्टी के भीतर किस पैमाने का उसका आप अंदाज़ा लगाओ कि इनका एक सिटिंग मिनिस्टर अनिल शर्मा, उनके पिता सुखराम Congress में शामिल हो जाते हैं सवा साल में, उनका बेटा जो है आश्रय शर्मा Congress में शामिल हो जाता है और वो Congress टिकट ले लेते हैं। उनकी अनिल शर्मा की पत्नी जो है वो बेटे के साथ प्रचार करती हैं। अनिल शर्मा से ये इस्तीफ़ा ले नहीं पाते और रोज़ बोलते हैं कि अपने विवेक से फैसला करें, और अंततः जो है उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। सवा साल में इनका मंत्री चला गया, इनका भारतीय जनता पार्टी का राज्य अध्यक्ष रहा और तीन दफ़ा सांसद रहा, वो Congress पार्टी से टिकट मांग रहा है। इनका मीडिया एडवाइज़र जो है चुनावों से पहले इस्तीफ़ा दे के चला गया। आप देखें कि किस ढंग से असंतोष है। मुख्यमंत्री कहते हैं कि अनिल शर्मा भाजपा के लिए प्रचार कर रहे थे। मैं तो ये कहूँगा वो पता लगाएं कौन कौन से लोग भाजपा के लिए प्रचार नहीं कर रहे हैं, Congress के संपर्क में हैं या Congress के लिए प्रचार कर रहे हैं। तो Himachal Pradesh में पहले तो बीजेपी ये बताएं कि उनको चार सांसदों में दो सांसद हटाने क्यों पड़ गए चुनाव प्रचार के। शांता कुमार इनके संस्थापक सदस्य थे और यहाँ दो दफ़ा के मुख्यमंत्री ले, लेकिन चुनाव के समय उनका टिकट कट गया, उनको हटाना पड़ा है। वो टीस उनके दिमाग में है, उन्होंने बयान भी दिया है। और उसके बाद जो है यहाँ पे वीरेंद्र कश्यप का आपने टिकट काट दिया। पहले मुख्यमंत्री कह रहे थे चारों सांसद हम रिपीट करेंगे, फिर क्योंकि Congress का दबाव बढ़ा, Congress ने जब बात की रिपोर्ट कार्ड की तो दो दो टिकटें तो पहले ही कट गई। और उसके बाद जो दो रिपीट किए हैं उनमें एक जो है Modi जी के नाम पे वोट मांग रहा है, एक जयराम के नाम पे वोट मांग रहा है, देदाता के नाम। अपनी परफॉर्मेंस कोई नहीं है, अपनी भी तो कोई परफॉर्मेंस होती है एमपीज़ की। हाँ, चारों सांसदों ने कोई काम नहीं किया। Himachal Pradesh में कितने काम थे, यहाँ की सेंट्रल यूनिवर्सिटी थी, उसका फाउंडेशन स्टोन लास्ट डे हो कर रहे हैं, सत्ता के आखिरी दिन कर रहे हैं। एम्स यहाँ पे बना नहीं, रेलवे लाइनें यहाँ पे आगे बढ़ी नहीं, हवाई पट्टियाँ यहाँ पे आगे सरकी नहीं। यहाँ पे कहा था सिरमौर को जो है ट्राइबल स्टेटस देने की बात कही थी हाटी समुदाय के, उनको दिया नहीं। Himachal Pradesh को कोई आर्थिक पैकेज नहीं मिला, कोई इंडस्ट्रियल पैकेज नहीं मिला, जैसे जम्मू कश्मीर को दिया, जैसे जिस ढंग से नॉर्थ ईस्ट को दिया, वो इंडस्ट्रियल पैकेज Himachal को नहीं दिया। और फाइनेंशियल पैकेज की कहते थे डबल इंजन चलेगा जैसे ही सरकार आएगी, लेकिन Himachal की कोई मदद नहीं हुई।
पाँच हज़ार करोड़ शायद सरकार को मिला।
Himachal Himachal को Himachal को कुछ नहीं मिला। ये कोरे गप्पे हैं। Himachal Pradesh का जो कह रहे थे कि दस हज़ार करोड़ के प्रोजेक्ट आएंगे, अब फॉरेन फंडिंग आएंगी, Himachal Pradesh को मौजूदा सरकार से कोई मदद नहीं मदद नहीं हुई। हमारे मुख्यमंत्री जयराम जी रोज़ जो है दिल्ली हेलीकॉप्टर लेके जाते हैं, वहाँ से बैरंग वापस आ जाते हैं। तो Himachal के इश्यूज़ तो वैसे के वैसे खड़े हैं। और जिन मुद्दों पे इन्होंने ये कहा था, जैसे कहते थे हम एक्सटेंशंस नहीं देंगे, टायर्ड रिटायर्ड लगा दिए, अब टायर्ड रिटायर्ड भी लगाए जा रहे हैं। अब चुनाव चल रहा है, अभी chief engineer, engineer in chief, उनको जो है एक्सटेंशंस दी जा रही हैं। आरएसएस की कठपुतली बनी हुई है। हालत ये है कि आप इस प्रदेश का ये देखें, टूरिज्म सेक्टर मुख्यमंत्री सबसे ज़्यादा बढ़ावा देने की बात करते हैं, टूरिज्म में आखिरी पायदान पे पहुंच गए हिंदुस्तान में। और ट्रिब्यूनल को अब भंग करने की बात आ रही है, पहले उसमें दो मेंबर्स लगा दिए। यूनिवर्सिटी छियालीस रैंक नीचे गिर गई। हर चीज़ में आप बताएं, आप ये ऐसा बता दें कि कौन सी ऐसा काम जयराम सरकार ने किया। और जहां तक आप कहते हैं Congress में असंतोष है, Congress में कोई असंतोष नहीं है। Congress में तो लोग शामिल हुए हैं। सुखराम Himachal Congress से गए थे, वो वापस आ गए। इनके लोग Congress में आना चाहते हैं। असंतोष तो इनके हैं। शांता कुमार में असंतोष है, महेश्वर सिंह में असंतोष है जो इनके अध्यक्ष रहे हैं, खीमी राम में असंतोष है जो इनके अध्यक्ष रहे हैं, सुरेश चंदेल में असंतोष है जो इनके अध्यक्ष रहे हैं। मुख्यमंत्री रात के अंधेरे में उनको मनाने के लिए आ रहे हैं। तो असंतोष भाजपा में है, Congress एकजुट है। वीरभद्र सिंह जी स्टार कंपेनर हैं और हर सीट पे जा रहे हैं।
ऐसा अगर बीजेपी की हालत इतनी ख़राब है तो ऐसा क्या कारण है कि मंडी, जो कि आपके सबसे प्रदेश के सबसे बड़े नेता वीरभद्र सिंह की कॉन्स्टिट्यूंसी मानी जाती है, वहाँ पर आपको आश्रय शर्मा जो कि सुखराम जी के पोते हैं उनको टिकट देना पड़ा? क्या Congress में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं था जो जो वीरभद्र सिंह की लेगेसी को आगे बढ़ा सकता?
नहीं, देखिए, वीरभद्र सिंह Himachal Congress के अनडिस्प्यूटेड लीडर हैं, भीष्म पितामह हैं हैं और उन्होंने 55 साल का पॉलिटिक्स ये है कि वो किसी ना किसी सदन के सदस्य रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ में Lok Sabha के सदस्य बने थे, आज दिन तक Himachal विधानसभा के भी सदस्य हैं। कभी पार्लियामेंट में गए, कभी वो केंद्रीय मंत्री बन गए, कभी स्टेट में चीफ मिनिस्टर बन गए, कभी पार्टी अध्यक्ष बन गए, कभी विपक्ष के नेता बन गए। वीरभद्र सिंह
तो उनकी सीट से आपने एक ऐसे व्यक्ति को टिकट दिया।
वीर मैं ये कह रहा हूँ कि वीरभद्र सिंह ने जो इतिहास कायम किया वो तो कोई रच नहीं सकता, वो तो एक इतिहास रचा है। अब सवाल ये है कि इस समय मंडी की सीट पे ऐसा संग्राम हो रहा है, ऐसा घमासान हो गया है कि मुख्यमंत्री मंडी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। अब उन्नीस सौ अठानवे में सुखराम की मदद से आपने सरकार बनाई, तब तो आप कहते थे सुखराम बहुत महान है। अभी हाल ही में जब आप सुखराम जी को बीजेपी में ले गए और उनके बेटे को आपने मंत्री बनाया, तब उसको Amit shah का मास्टर स्ट्रोक बता रहे थे। और आज जो है अगर सुखराम Congress में आ गए तो वो आपके पास थे तो वो गुणी थे, हमारे पास आ गए अब गुणी थे, आपके पास थे तो वो पुण्य थे, हमारे पास आ गए तो पाप हो गए। तो तो लेकिन आप नहीं नहीं, आप देखें लड़ाई क्या हो रही है आज।
बात ये नहीं है, Congress के अंदर क्या संगठन में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं?
लड़, सवाल है लड़ाई की। आप वहाँ पे जो लड़ाई हो रही है, मुख्यमंत्री अभी तक तो बाहर निकले नहीं है। मुख्यमंत्री अभी तक राम दो टिकट काट दिए थे, अब उनको राम स्वरूप को अपने कंधे पे सवार करा के बाहर निकालना है और बहुत बड़ी चुनौती वहाँ पे हो गई है और रोचक मुकाबला है। सारे इस बात पे निगाहें लगाए बैठे हैं कि मंडी में क्या होगा। तो इसलिए ये तो टिकट देना जो है हाईकमान का काम है और कई तरह की रणनीतियाँ होती हैं। अब आप देखें पिछली दफ़ा जो भाजपा के सांसद थे उसमें से नब्बे अस्सी नब्बे सांसद तो वो थे जो Congress पृष्ठभूमि के थे। तो ऐसा रणनीति के तहत अगर आश्रय शर्मा आए हैं तो यंग व्यक्ति हैं और सुखराम जी ने कहा है कि मैं चाहता हूं कि मैं अपने जो है पोते की शुरुआत Congress से करवाऊं, तो वो करवा रहे हैं।
क्या आश्रय शर्मा को लाने का एक कारण ये भी है कि विधानसभा में मंडी की नौ की नौ सीटें जो है Congress हार गई थी, और वो भी उस, ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है इसलिए सवाल, क्योंकि मंडी सीट जो है, मैं फिर कहूँगा, वीरभद्र जी की सबसे उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी रही है और एक प्रेस्टीजियस सीट।
नहीं देखिए, वीरभद्र सिंह जी चुनाव लड़ते तो यकीनन जीत जाते। वीरभद्र सिंह जी का तो कोई सवाल ही नहीं है, वो तो मासिस के लीडर हैं। तो इसलिए सवाल ये है कि जब कोई नया कैंडिडेट वहाँ से आना है तो नए कैंडिडेट में जो ऑप्शंस उनके पास आई होंगी उसमें आश्रय शर्मा को टिकट दिया है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की दिक्कतें इस समय ठीक ठाक बढ़ी हुई हैं। आप, आपकी टीम भी वहाँ जाएगी तो आपको पता लगेगा कि किस किस ढंग से यहाँ पे चुनाव हो रहा है। और बाकी आप आप दूसरी सीटों पे भी देखें, रामस्वरूप का पूरा दारोमदार जयराम जी पे है। वो सिर्फ अपना रिपोर्ट कार्ड नहीं दिखा रहे कि पाँच साल में क्या हुआ। उन्होंने कहा था भाई वहाँ पे नम
Congress का भी तो पूरा दारोमदार वीरभद्र जी पे है,
नहीं, वीरभद्र सिंह तो हमारे चीफ कंपेनर हैं, वो कैंडिडेट नहीं है, हैं हमारे वो कंपेन कर रहे हैं। लेकिन आप देखो ना, जो लोग कैंडिडेट थे, रामस्वरूप जी ने क्या क्या कहा था, जोगिंदर नगर तक रेल पहुंचा, जोगिंदर नगर से जो है मंडी तक रेल पहुंचा दूंगा, कुल्लू तक डिस्टेंस सत्तर किलोमीटर कम कर दूंगा, नमक की खाने खिलवा दूंगा, कितने बड़े बड़े वायदे हुए थे सड़कों का, कोई बात ही नहीं हुई है। Himachal Pradesh को हम पचास हज़ार करोड़ का Himachal Pradesh पे कर्जा हो गया, दिल्ली ने बिल्कुल मदद नहीं की। या अभी सात हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा
पर इसमें तो Congress की भी कंट्रीब्यूशन है। Congress की सरकार है Himachal में सबसे ज़्यादा रही है।
नहीं, सो आपने नारा क्या की दिया था? आपने दिया था अब की बार भाजपा सरकार कर्ज मुक्त सरकार। तो आपने जब कर्जा मुक्ति की बात की थी, लेकिन आप सात हज़ार करोड़ रुपया कर्जा लिया, लेकिन आपने बिल्कुल मदद नहीं की, कोई फाइनेंशियल पैकेज ही दे देते। फिर आपने सेकंड जो सबसे बड़ा वायदा Himachal के साथ जो धोखा हुआ वो था नेशनल हाईवेज़ का। आपने कहा था पैंसठ हज़ार करोड़ के नेशनल हाईवे बनाएंगे, सत्तर नेशनल हाईवे बनेंगे, एक भी नेशनल हाईवे जो है शुरू नहीं हो सका, एक भी नेशनल हाईवे की सैंक्शन नहीं हो सकी, जबकि इस दौरान दो बजट आए दिल्ली के, लेकिन कोई मदद नहीं हुई। अब जो बड़े बड़े वायदे थे वो पूरे नहीं हुए हैं। यहाँ पे कहा था फैक्टर टू लगाया जाएगा, किसानों की ज़मीन से चार गुना उनको जो है मुआवजा दिया जाएगा, उनको कोई पैसा नहीं मिला। तो अब भाजपा क्या चाहती है कि मुद्दों की बात ना हो। भारतीय जनता पार्टी मुद्दों पे बात नहीं करना चाहती है, वो मुद्दों से हट के बात कर रहे हैं। इसलिए आपने नेशनल लेवल पे भी देखा होगा कभी सेना की बात हो रही है, क्योंकि इनको पता है मुद्दों की लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती। Himachal Pradesh में भी यही है, सरकार का अपना रिपोर्ट कार्ड शून्य है। सरकार अगर मुद्दों पे लड़ाई लड़े तब इनकी दिक्कतें बहुत ज़्यादा है, इसलिए चुनाव का जो है मुंह मोड़ने की कोशिश ये प्रयास कर रहे हैं। लेकिन हम मुद्दों चाहते हैं कि लड़ाई मुद्दों की हो, सरकार जवाब दे।
खैर, मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि आपने कहा कि Himachal सरकार की परफॉर्मेंस पे, तो हाल ही में एक जो सर्वे आया था उसके मुताबिक Himachal में जो ग्रोथ रेट है वो बढ़ा है, 7.3 परसेंट हुआ है, सिक्स पॉइंट समथिंग से। तो इससे आगे बढ़ते हैं, एक जो आरोप Congress पे लगता है वो संगठन का आरोप है कि Congress वीरभद्र जी से आगे नहीं देख पाई है Himachal में, और उन्होंने अपनी सेकंड लाइन लीडरशिप को इतना बड़ा नहीं किया है कि वो अपने दम पर चुनावों में वोट मांग सकें। अब भी Congress को, Congress की लीडरशिप को वीरभद्र जी का सहारा चाहिए होता है, जबकि वो वयोवृद्ध नेता हैं, काफ़ी समय हो गया।
Himachal Pradesh में वीरभद्र सिंह जी के रहते ही मैं जो है प्रतिपक्ष का नेता बना हूँ, वो उसी हाउस के मेंबर हैं, मेरे साथ बैठते हैं, तो मेरे मेरे साथ बैठते हैं और मैं मुझे Congress विधायक दल का नेता बनाया गया है। तो दूसरा जो है पार्टी के अध्यक्ष कुलदीप राठौर बने हैं, ये सब न, न, न्यू जनरेशन के लोग हैं और वीरभद्र सिंह जी हमारे साथ हर मीटिंग में जा रहे हैं, हर जगह जा रहे हैं, लेकिन उनका जो मास बेस है, पार्टी उसका फ़ायदा तो लेगी, उनको उनके जाते ही किसी भी महफिल का रंग बदल जाता है। तो हमें उनका सहयोग लेना है, आशीर्वाद लेना। मैं नहीं समझता कि ये कोई गलत बात है कि वीरभद्र सिंह प्रचार में क्यों नहीं जा रहे हैं। उल्टा जो है आप इनका तो सीट सीट पे नेता लग गया है। धूमल जी जो है हमीरपुर सीट कर रहे हैं, शांता जी जो है कांगड़ा सीट कर रहे हैं, मुख्यमंत्री जो है मंडी सीट कर रहे हैं, और इसी ढंग से जो इनके लोग जो हैं प्रचार में लगे हैं। लेकिन Congress पार्टी पूरे एकजुट होकर हमारे यहाँ पे ठीक है, कोई नई लीडरशिप को जो है कोई फैक्ट्रियों में तो बननी नहीं है, ये ये तो बन के होगी, ये तो जनता की अदालत में बनेगी, तो उसको समय लगता है।
Mukesh Agnihotri जी, Rajya Sabha TV से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।